हेलो फ्रेंड्स दा हेल्थ के टोड़े में आपका स्वागत है मैं डोक्टर मदुसुदन आज हम बात करने वाले हैं मेन इंफर्टिलिटी के बारे में यानि पुरूसों का बांजपन जो पुरूस संतान पैदा करने के काबिल नहीं होते उसे ही मेन इंफर्टिलिटी बोला करना है भोच से लोगों में आपने देखा होगा कि इस्पर्ण काौंट का होता है एक तो होती है एक तो होथा है ए means 0 sperm count जिसमें body sperm बनाती ही नहींயे अब उसके भी 2 reason हो सकते हैं या तो बचपन से ही आपकी body जो है sperm नहीं बना रही है आपकी बचपन से body ऐसी है कि इना नहीं बावे ने तो उस case में आज से shallty वाला ऊस तक treatment धेहने को नहीं मिला है लेकिन दूसरे case में क्या होता है कि कई बार पहले तो आपके स्पम्स होते हैं आपकी साधी होती है आपको एक बच्चा भी हो जाता है लेकिन उसके बाद जब आप दूसरे बच्चे के लिए ट्राई करते हैं आपको बच्चा नहीं हो रहा हो और आप फिर टेस्ट कराते हैं तो आप उसमें क्या करते हैं मतलब शरीर पहले तो बना रहा था लेकिन किसी ना किसी वज़े से कोई infection की वज़े से या किसी ब्लोकेज की वज़े से किसी वज़े से अब बोडी ने बनाना बंद कर दिया है तो उस case में result मिलने के बहुत अच्छे चांचिज होते हैं 99% केस उसमें soul हो जाते हैं बोडी फिर से दुबारा स्पम बनाना शुरू कर देती हैं बस थोड़ी सी patience की जुरत होती है और थोड़ी दवाईयों के साथ की जुरत होती है कुछी महीने तीन से चार महीने अगर आप दवाईया खाते है patience रखके तो इसमें हमें काफी अच्छा result देखने को मिलता है अब इसमें तीसा case आता है कि sperm बोडी बना भी रही है सुरू से बना रही है लेकिन sperm count जो है वो कम है sperm count इतना कम है कि वो natural pregnancy के लिए काफी नहीं है जैसे हमारी जो बोडी में हम जो report के according मानते हैं 60 million per ml sperm count आपका होना चाहिए एक healthy natural pregnancy के लिए 50 million per ml हो तो भी काम चल जाता है उसमें भी 90% chances होते है कि आपको conceive हो जाएगा कोई problem नहीं आएगी लेकिन अगर 50 million per ml से आपका sperm count कम है तो आपको pregnancy में दिक्कत आ सकती है हो सकता है आप हर महिने try करें लेकिन pregnancy ना हो पाए क्योंकि अगर 50 से कम है आपका sperm count तो उसमें भी healthy sperm कितने हैं वो भी matter करता है बहुत बार healthy sperm ही 20-30% होते हैं बाकी sperm जो भी निकलते हैं उसकारे dead निकलते हैं या फिर defected form में निकलते हैं जो eggs तक पहुँची नहीं पाते हैं अंडे तक पहुँची नहीं पाते हैं और pregnancy नहीं हो पाती है तो उस case में आजकल जो मुझे देखने को मिला है पिछले 3-4 सालों से जो patient देखने को मिले हैं कि बहुत लोग निरास हो जाते हैं और वो सिधा IVF center पहुँच जाते हैं IVF पराने के लिए तो ये वीडियो मैंने उनी लोगों के लिए बनाया है कि अगर आपका sperm count निल नहीं है चाहे आपका sperm count 2 million हो 5 million हो इतना कम हो तो भी आप दबाईयों से बिलकुल ठीक हो सकते हैं कुछ ही टाइम दबा करके आपकी रिपोर्ट बिलकुल नॉर्मल हो जाएगी आपकी बोड़ी प्रयाप्त मातरा में sperm बनाना शुरू कर देगी ये मैं बिलकुल दावे के साथ कह सकता हूँ मैंने बहुत पेशेंट ऐसे ठीक किये हैं तो ये वीडियो स्पेशली उनी के लिए है अगर आपका स्परम काउंट कम है और आप निरास हो चुके हैं और आप सोच रहे हैं कि मुझे आईवीफ ही करना पड़ेगा तो आप बोलना चाहता हूँ आप प्लीज एक बार आयरुवेद को मोका दीजिए आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसमें मैं 100% surety के साथ आपको treatment दूँगा मैंने बहुत लोगों को treat किया है और आज तक कोई patient निरास होके नहीं गया है हमारे यहां से तो अगर आपका sperm count चाहे वो 2 million हो 3 million हो लेकिन बस होना चाहिए निल नहीं होना चाहिए अगर कुछ भी sperm count आपकी body में है तो मैं आपको चाहूंगा कि एक बार IVF पे जाने से पहले आप आयरुवेद को जूरूर आजमाए इसमें आपको 100% result मिलेगा ही मिलेगा तो दोस्तों अगर आपके परिवार में आपके रिष्टेदारी में आपके मित्रों में किसी को भी ऐसी problem है जो pregnancy के लिए जूज रहे हैं संतान पैदा करने के लिए जूज रहे हैं IVF सेंट्रों के चक्कर काट रहे हैं IVF भी फेल हो जाता है बहुत बार IVF की भी कोई शेयर्टी नहीं होती है 60% केस ही जो है वो सक्सेस हो पाते हैं तो एक बार IVF को जरूर मोका दीजिए आपको बहतर परिणाम जरूर मिलेंगे तो उमीद हो दोस्तों यह आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और जुड़े रहे हमारे साथ हम रखे आपका खयाल